नरेंद्र दामोदर दास मोदी पूरा नाम नरेंद्र दामोदर दास मोदी का जन्म Gujarat में हुआ था। 17 सितंबर 1950 एक भारतीय राजनेता हैं जो 2014 से भारत के चौदहवें और वर्तमान प्रधानमंत्री के रूप में सेवारत हैं। मोदी 2001 से 2014 तक Gujarat के मुख्यमंत्री थे और से संसद सदस्य हैं। वाराणसी। वह भारतीय जनता पार्टी BJP और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ RSS एक दक्षिणपंथी हिंदू राष्ट्रवादी अर्धसैनिक स्वयंसेवी संगठन के सदस्य हैं। यदि आप इस प्रकार का दिलचस्प वीडियो देखना चाहते हैं तो पहले हमारे चैनल अल्फा टीवी को सब्सक्राइब करें और इसके साथ साझा करें फेसबुक और व्हाट्सएप के साथ आपके दोस्त और हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट करना न भूलें। वह उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी के बाद पैदा होने वाले पहले प्रधानमंत्री हैं और दूसरे प्रधानमंत्री हैं जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित नहीं हैं। लोकसभा में लगातार दो बहुमत या भारतीय संसद का निचला सदन। वह एक गैर कांग्रेसी पार्टी के सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री भी हैं। पूर्वोत्तर Gujarat के एक छोटे से शहर वडनगर में जन्मे और पले बढ़े मोदी ने अपनी माध्यमिक शिक्षा वहीं पूरी की। उन्हें आठ साल की उम्र में RSS से मिलवाया गया था। उन्होंने वडनगर रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर अपने पिता की चाय की दुकान में एक बच्चे के रूप में काम करने के लिए ध्यान आकर्षित किया है, एक ऐसा विवरण जिसकी विश्वसनीय रूप से पुष्टि नहीं की गई है। 18 साल की उम्र में मोदी की शादी जशोदाबेन चिमनलाल मोदी से हुई, जिसे उन्होंने जल्द ही छोड़ दिया। उसने अपने पैतृक घर को छोड़ दिया जहां वह रहने आई थी। उन्होंने पहली बार सार्वजनिक रूप से उन्हें अपनी पत्नी के रूप में चार दशक से अधिक समय बाद स्वीकार किया, जब भारतीय कानून द्वारा ऐसा करने की आवश्यकता थी, लेकिन तब से उनके साथ कोई संपर्क नहीं किया। मोदी ने दावा किया है कि उन्होंने अपने माता-पिता के घर को छोड़कर कई धार्मिक केंद्रों का दौरा करने के बाद दो साल तक उत्तर भारत की यात्रा की थी, लेकिन उनकी यात्रा के कुछ विवरण सामने आए हैं। उन्नीस सौ इकहत्तर में Gujarat लौटने पर वह RSS के पूर्णकालिक कार्यकर्ता बन गए। उन्नीस सौ पचहत्तर में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी द्वारा घोषित आपातकाल की स्थिति के बाद मोदी छिप गए। RSS ने उन्हें उन्नीस सौ पचासी में भाजपा को सौंपा और उन्होंने दो हज़ार एक तक पार्टी।
पदानुक्रम के भीतर कई पदों पर कार्य किया, जो महासचिव के पद तक पहुंचे। 2001 में भुज में भूकंप के बाद केशुभाई पटेल के खराब स्वास्थ्य और खराब सार्वजनिक छवि के कारण मोदी को Gujarat का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया था। इसके तुरंत बाद मोदी विधानसभा के लिए चुने गए। उनके प्रशासन को 2002 के Gujarat दंगों में शामिल माना गया है, जिसमें 1044 लोग मारे गए थे, जिनमें से तीन चौथाई मुस्लिम थे। सी या अन्यथा संकट के प्रबंधन के लिए आलोचना की गई थी। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा नियुक्त विशेष जांच दल को व्यक्तिगत रूप से मोदी के खिलाफ अभियोजन कार्यवाही शुरू करने के लिए कोई सबूत नहीं मिला, जबकि मुख्यमंत्री के रूप में उनकी नीतियों, आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करने का श्रेय को प्रशंसा मिली है। राज्य में स्वास्थ्य, गरीबी और शिक्षा सूचकांकों में उल्लेखनीय सुधार करने में विफल रहने के लिए उनके प्रशासन की आलोचना की गई है। मोदी ने 2014 के आम चुनाव में भाजपा का नेतृत्व किया, जिसने पार्टी को भारतीय संसद के निचले सदन लोकसभा में बहुमत दिया। उन्नीस सौ चौरासी के बाद पहली बार किसी एक पार्टी के लिए मोदी के प्रशासन ने भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश बढ़ाने की कोशिश की है और स्वास्थ्य देखभाल और सामाजिक कल्याण कार्यक्रमों पर खर्च कम किया। मोदी ने नौकरशाही में दक्षता में सुधार करने का प्रयास किया है। उसने योजना आयोग को समाप्त करके सत्ता को केंद्रीकृत कर दिया है। उन्होंने एक हाई प्रोफाइल स्वच्छता अभियान शुरू किया, विवादास्पद रूप से उच्च मूल्य वाले बैंक नोटों के विमुद्रीकरण और कराधान व्यवस्था के परिवर्तन की शुरुआत की और पर्यावरण और श्रम कानूनों को कमजोर या समाप्त कर दिया। मोदी के कार्यकाल में भारत ने लोकतांत्रिक बैकस्लाइडिंग का अनुभव किया है। 2019 के आम चुनाव में उनकी पार्टी की जीत के बाद उनके प्रशासन ने जम्मू और कश्मीर की विशेष स्थिति को रद्द कर दिया और नागरिकता संशोधन अधिनियम भी पेश किया, जिसके परिणाम स्वरूप पूरे देश में व्यापक विरोध हुआ। इंजीनियरिंग के रूप में दक्षिणपंथी राजनीति के प्रति एक राजनीतिक एहसास के रूप में वर्णित मोदी अपने हिंदू राष्ट्रवादी विश्वासों और 2002 के Gujarat दंगों से निपटने के लिए घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विवाद का एक आंकड़ा बना हुआ है, जिसे एक बहिष्कृत सामाजिक एजेंडे के प्रमाण के रूप में उद्धृत किया गया है। नरेंद्र दामोदर दास मोदी पूरा नाम नरेंद्र दामोदर दास मोदी का।